हेलो दोस्तों, Anant chaudas ki Pooja kese करेंगे उसकी विधि आइए इस वीडियो से जानकारी प्राप्त करते हैं। तो सुबह आप जो गंगाजल मिश्रित पानी में नहा धो कर संकल्प लें, क्योंकि जो गंगा जल थोड़ा सा मिला देने से आपको तीर्थ स्थान का फल, तीर्थ स्नान का जो नहाने का फल मिलेगा। तो उसके बाद आप विष्णु भगवान के प्रतिमा का सामने संकल्प लें कि आज मैं व्रत रखूँगी। आ, तो ये संकल्प लेने के बाद आप साम, सारी सामग्री इकट्ठा कर लीजिए और सारी पूजा की सामग्री मेरा वीडियो में मैं दे चुकी हूँ, आप देख सकते हैं मेरे चैनल विजिट करके। और उसके बाद आप एक घर में जो पूजा करेंगे तो उसकी विधि दो तीन प्रकार से है, वो मैं सारी बता रही हूँ। तो देखिए, एक तो पाटा के ऊपर भगवान की जो विष्णु रूप की प्रतिमा या उनकी तस्वीर स्थापित करके पूजा कर सकते हैं। तो उसमें भी दो है, दो प्रकार की पूजा आप कर सकते हैं। एक तो कलश स्थापना की, घट स्थापना की विधि और बिना कलश स्थापना की विधि है। तो आप सिंपल तरीके से करना चाहते हैं तो जो उनकी जो भोग राग करके और धूप दीप करके पूजा कर सकते हैं। और यदि कलश स्थापित करना चाहते हैं तो कलश आह्वान का मंत्र यदि जानते हैं तो कलश आह्वान का मंत्र पढ़कर आप कलश स्थापना कर लीजिए, या फिर पंडित को बुलाकर अनंत चौदस की पूजा बहुत अच्छे से कर लीजिए, उसमें बहुत फल मिलता है। क्योंकि पंडित जब मंत्र उच्चारण करते हैं तो उसमें देवादेवी का आह्वान होता है तो वो ज़्यादा फलदायी होता है। पर ऐसा नहीं हो पा रहे तो आप घर में सिंपल तरीके से तो पूजा कर सकते हैं। तो वो जैसे सबसे पहले भगवान की यानी अनंत भगवान की जो विष्णु भगवान की स्नान करा के फूल माला फूल और तुलसी चढ़ाकर उनको चंदन और रोली मोली वस्त्र वस्त्र के रूप में आप कलावा भी दे सकते हैं। और उसके बाद नैवेद्य, नैवेद्य के साथ आप पंचामृत भोग अवश्य लगाए और नैवेद्य के साथ आप लौंग इलायची दक्षिणा पान ये सब भी रख रखें। तो और इसके बाद होने के बाद आप जो अनंत डोरा जरूर पूजा करिए। तो अनंत चतुर्दशी का खास बात यह है कि अनंत डोरा इस दिन पहनना पड़ता है और अनंत डोरा या अनंत सूत्र की पूजा करनी पड़ती है। तो आप चौदह गांठ वाली अनंत सूत्र यदि बनाना जानते हैं तो बना लीजिए पहले से, या फिर आप बाहर से खरीद कर ले आइए। और अनंत डोरा आज के दिन जो व्रतधारी होते हैं वो उनको पहनना पड़ता है। तो वो अनंत डोरा का पूजा करके पूजा किस प्रकार करेंगे, उसमें भी थोड़ा सा रोली अक्षत और पुष्प चढ़ाकर और विष्णु भगवान के ध्यान करके अक्षत वो सॉरी वो अनंत डोरा का पूजा करिए। तो उसके बाद सारी पूजा करने के बाद उनकी भगवान की आरती करें और क्षमा प्रार्थना करें। क्षमा प्रार्थना की भी मंत्र है और यदि मंत्र नहीं आती है तो हाथ जोड़कर उनसे विनती करिए कि मेरे से जो भूल चूक हुई है वो सारी मुझे माफ़ कर दीजिए। और ये सब करने के बाद आप अनंत डोरा का वहीं पर ही पूजा से उठकर खड़े होकर उसको नहीं बांधे, वहीं बैठकर आप अनंत सूत्र को बाँध लीजिए। महिलाएँ बाईं हाथ में और पुरुष दाएँ हाथ में बांधें। तो इस प्रकार आप बाँध कर वो पूजा से उठकर एक ब्राह्मण भोजन के लिए जो सूखे चीज़ अलग कर दीजिए और उसके बाद आप भोजन करिए। क्योंकि जो जिस दिन हम व्रत रखते हैं उस दिन एक ब्राह्मण भोजन कराना ज़रूरी है। सीधे हम वो व्रत का जो भोजन है वो हम नहीं ले सकते। या फिर आप ऐसे कर सकते हैं कि सूखे चीज़ के नाम पर आप कुछ पैसे रख के आप भोजन कर सकते हैं। तो ये भी एक तरीका है। तो ये थी कि पूजा विधि। और तो ऐसे भी कई लोग करते हैं कि सारी सामग्री जुटा कर पाटा में पूजा करना उनके लिए संभव नहीं हो पाता है। वो सिर्फ चाहते हैं कि कैसे भी हो थोड़ा सा पूजा हो जाए। तो आपके मंदिर में यदि विष्णु भगवान की प्रतिमा है तो उनको फूल अर्पित कर दीजिए, तुलसी माला अर्पित अर्पित कर दीजिए। जब घर का पूजा कर रहे हैं और नैवेद्य की जगह आप कुछ मिठाई मंगा कर आरती कर लीजिए, वो भी सिंपल तरीका हुआ पूजा करने का, वो भी फलदायी माना जाता है क्योंकि भक्ति में शक्ति रहती है। तो ये थी कुछ जानकारी आपके लिए और इस प्रकार की जानकारी के लिए मेरा चैनल विजिट करिए। तो चलिए नई जानकारी के साथ अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।